इस्पेस इस्टेशन गार्विज की बात करें तो उसके लिए एक अलग से विकल्स बनाए गया है दोस्तो ड्रीम चेंजर नासा का कमर्सियल री सप्लाई यूटिलिटी इस्पेस क्राप्ट है जो की इंटरनेशनल इस्पेस इस्टेशन के लिए कार्गो ट्रंस्पोर्टेशन का काम करता है इसकी खासियत या है कि ये लोटते वक्त रन्वे पर लेंड होने की एबिलिटी रखता है जैसे की एक एरप्लेन लेंड होता है इसलिए इसे 15 पार रियूज किया जा सकता है जो कि इसे सस्ता और आसान स्पेस ट्रांस्पोर्टेसर का साधन बनाता है ये अपने साथ 37 किलोग्राम तक स्पेस इस्टेशन के गार्विज को लाकर एटमोसफेर में छोड़ देता है इससे वह जलकर डिसेंडिग्रेट हो जाता है और सबसे खास बत यहां कि डिम चंजर का डिजाइन कुछ ऐसा बनाये गया है जिससे या एर प्रेसर द्वारा लिप्ट करके बिना किसी इंजन पाउर के गलाइडिंग की मदद से लेंड हो जाता है